इन सभी महापुरुसों को याद करते हुए, शहीदों को याद करते हुए, इस महान परंपरा की रख्षा करने वालों को याद करते हुए, दोनों हाथ उपर करके पूरी ताकत से बोलिए, भारत माता की, भारत माता की बंदे, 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 भाई और बेहनों ये उद्गोश इसलिए करना पड़ रहा है क्योंकि देश में कुछ लोगों को इससे भी तकलिब होने वाली है देश की सबसे पुरानी पार्टी के नेता मुझे कहते हैं कि मोधी भारत मा की जैसे लोगों का अभी बादन क्यों करता है साथियो अभी मध्यप्रदेश में नही नही सरकार बनी है उस सरकार की प्राथविक्ता देखिए और ये पुर्ण बहुमत जिन करके नहीं आए है उनकी प्राथ्विक्ता देखिए और उसे समझिये भी वहां की हंग एसेमली ने कॉंग्रेस की जो सरकार बनी है उसने आते ही सबसे पहला काम किया बंदे मातरम पर हल्ला बोल दिया एक तुफान मच गया अब रास्ता खोज रहे है बचने का दूसरा काम किया लोग तंत्र की रख्षा के लिए इमर्जन्सी जैसे अत्याचार के खिलाब लडने वाले सेनानियों को वहाँ की सरकार की तरफ से जो पैंशन मिलता था वो पैंशन भी कैंसल करने का निर्ड़ कर कोशिच हो रही है लेकिन बारतिये जनता पार्टी ने सभी राष्ट्र भक्तों की आवाज को धार दी जिसके चलते हैं पहले उनको वंदे मात्रम से जुड़ा आदेश वापस लेना पड़ा और अब इमर्जन्सी के सेनानियों की पैंशन भी उनको बहाल करनी ही पड़ेगी